दा टास्क बारवी में आप सभी का स्वागत है तो आज सभी बच्चों का एक्जाम है तो चलिए देखते हैं सभी बच्चे एक्जाम में क्या क्या लिखते हैं आज पता नहीं एक्जाम में क्या होगा मैंने जितना याद किया था सब भूल गर मतलानी प्लीज आप मेरी मदद करना पिछले एक्जाम में भी तो ने यही का था और जब एक्जाम का रिजल्ट आया तो सबसे जादा माक्स तेरे ही थे अगंदा तू सही क्या रही है पायल हर बार ऐसे ही बोलती है लेकिन इसके नमबर तो देखो तभी क्लास में मैडम आ जाती है गुड मॉर्निंग इचर गुड मॉर्निंग बच्चो बच्चो आज तुम लोगों का इंग्लिस का एक्जाम है और इस एक्जाम के माक्स फाइनल एक्जाम में जुड़ेंगे इसलिए सभी बच्चे इस एक्जाम को अच्छे से करेंगे और हाँ किसी भी बच्चे के पास चिटिंग पेपर नहीं होगा अगर मिला तो उसे क्लास के बाहर भेज़ दूँगी समझे और नंबर भी नहीं चड़ेंगे तुम्हारे ठीक है मैडम लेकिन मेरे पास कोई चिटिंग पेपर नहीं है मैडम मेरे पास भी चिटिंग पेपर नहीं है आप चेक कर सकते हो मेरे पास भी नहीं है मैडम मैं तो कभी चिटिंग करती ही नहीं हूँ मैंडम किशी के पास कोई बच्चा एपसेंट तो नहीं है ना सभी लोग एक्जाम देने आए है ना हौ मैडम सभी बच्चा है एक्जाम देने चुप चाप सब लोग बैठो मैं अभी पेपर बाट रही हूँ येलो रोश्नी अपना पेपर पकड़ो पायल येलो पकड़ो अपना क्वेशन पेपर मैडम सभी को बारी बारी से क्वेशन शीट दे देती है येलो बेटा आप भी पकड़ो जल्दी से मैडम जल्दी से सभी बच्चों को क्वेशन पेपर डिस्टिब्यूट कर देती है बच्चों सबसे उपर अपना नाम और रोल नमबर लिखो और आज की तारीक लिख देना सब को अपने अपने रोल नमबर याद है ना मैं तुम मैं तुम भूली करी मेरे रोल नमबर क्या है अरे क्या बात करी है तेरा रोल नमबर पांच है मुझे याद है तेरा रोल नमबर और तुझे याद नहीं है ओहो छोई मोई तुम बे कितनी भुलक कड़ो रुको अभी मैं तुम्हें तुम्हारा रोल नमबर बताती हूँ नमबर वन पे हैं चंचल, टू पे है भावना, त्री पे है अगंडा, फोर पे है पायल और फाइव पे है छोई मोई चोई मोई तुम्हारा रोल नमबर फाइव है तो अब सभी लोग जल्दी से अपना अपना रोल नमबर लिख लो फिर उसके बाद जैसे ही बेल बजएगी वैसे ही अपना पेपर करना स्टार्ट कर देना सभी बच्चे अपनी अपनी सीट में रोल नमबर और डेट लिखने लगते हैं सभी बच्चों ने अपनी अपनी सीट पर अपना नाम और रोल नमबर लिख लिया है मेरे घरवालों ने भी मेरे नाम अजीब साही लग दिया है हाँ ने तो बच्चो जैसे ही बेल बज़ेगी आप लोग लिखना स्टार्ट कर देना आप लोगों का टाइम वैसे ही शुरू हो जाएगा और हाँ जल्दी जल्दी लिखना टाइम बहुत कम मिलेगा आप लोगों को ओके मैम तभी बेल बज़ जाती है अब सब लोग बिना शौर की अपना अपना पेपर करेंगे और कोई भी दूसरे की नकल नहीं करेगा अगर नकल करता हुआ पकड़ा गया तो उसका पेपर ही कैंसल कर दूँगी मैं सभी बच्चे अपना अपना पेपर जल्दी जल्दी से लिखने लगते हैं पहला और दूसर कॉशिन बहुत इस यदि में पहले उसे ही करती हूँ पहला कॉशिन तो हो गया दूसरा भी मुझे आते अब इसे भी जल्दी जल्दी करती हूँ मैं जेता है यार्दी नहीं आ रहा मैं कैसे पेपर लिखोंगी काश मेरे पाश शाकला का बुम बुम वाली पेंसिल होती तो मैं भी एक मिनट में पूरा पेपर जादू से लिख लेती बच्चो तुम लोग अपना अपना पेपर करो मैं भी दो मिनट में आई कोई शोर नहीं करेगा और नहीं एक दूसरे की नकल मारेगा समझे मैं भी आ रही हूँ इतना बोलकर मैडम चली जाती है जो रोखरियों कर देखो तो मैडम चली गई है यही पर खड़ी है अरे मैडम तो दिख भी नहीं रही लगता है सच में प्रिंसिपल मैडम की पार्ष चली गई अर्ये सुनो सुनो सब लोग मैडम सच में चली गई अर्ये सब लोग जल्दी से एक दूसरे में से देख कर पेपर कर लो और बाद में मुझे भी पेपर दिखा देना ठीक है हगंडा के बोलते हैं सब भी बच्चे दो दो पेहर में बैठ जाते है में तो पायर के पास जा रही हो उसे तो सब आता है रोपाली रोपाली आदा तुझे आता है और आदा मुझे आता है चल दोने मिलकर कर लेते है और ये मैं भी जाकर तिशा का पेपर देख लेती हूँ हागंडा के कहते हैं सभी लोग एक दूसरे की निकल करने लगते है और ये पायर क्वेशन नंबर फाइव का अंसर क्या है जल्दी से बता दे मुझे प्लीश मैं लिखता रही हूँ तो भी मेरी मेरी में से जल्दी से देख कर लिख ले मेरी आट क्वेशन पूरी हो गए मसा आ गया इसका यह अंसर है मुझे पकर पता है तो भी जल्दी से लिख ले सभी बच्चे एक दूसरे की जल्दी जल्दी से चिटिंग कर लेते है अठी जल्दी करो मेढम आने वाली है थोई दिल हो गई है में को जाये हुए एक बार फिर दिख ले चूं मेढम को कही यहां पर ना आ रही हो ओ माय गॉट मेढम आ रही है औरे सोनो सभी लोग जल्दी जल्दी से अपनी सीट पर बेच चूं में हा गई है और ये फागल भाग अपनी सीट पर फसवाईगी कि हम मैडम आ चुकी है हे भगोन मैडम करी देखना ले मैं जल्दी जल्दी चलती हूँ मेरे दो क्वेशन हो ते गर मैडम आ गर अब कैसे करूँ सभी बच्चे जल्दी जल्दी से अपनी सीट पर वैसे ही बैठ जाते हैं जैसे पहले बैठी थी तभी मैडम क्लास के अंदर आ जाती है बच्चो प्रिंसिपल मैडम ने कहा है कि एक्जाम होने के बाद छुटी नहीं होगी मतलब मैडम मतलब कि तुम लोगों की क्लास तो होगी और नेक्स्ट एक्जाम की तयारी करवाई जाएगी आप सभी को क्या सारा मोड आफ हो गया चोई मोई अपना पेपर करो मोड तो तब आफ होगा जब एक्जाम में फेल हो जाओगी और वैसे भी टाइम होने ही वाला है तब ही पेपर खतम होने की बेल बच जाती है टाइम ओवर हो गया है जल्दी जल्दी से सभी लोग अपना पेपर मुझे दो अब कोई भी नहीं लिखेगा लाओ जल्दी से अपनी सीट इधर दो रुपाली सीट दो लिखना बंद करो मैंने मना किया है न रौश नहीं अपनी सीट पकड़ाओ अगंडा लाओ आप भी अपनी सीट दो जल्दी से मैडियम जल्दी जल्दी से सभी बच्चों से अंसर सीट कलेक्ट कर लेती है सबको मैंने पहले ही कहा था टाइम कम है जल्दी-जल्दी लिखना, अब टाइम खतम होने के बाद सब लिख रहे हैं मैंडम जैसे ही बैठती है तभी अचानक प्रिंसिपल मैंडम भी आ जाती है अरे प्रिंसिपल मैम आ गई गुद मॉर्निंग मैंडम गुद मॉर्निंग बच्चो मैम आप इन सभी बच्चों के पेपर्स अभी चेक कीजिए और इनको अभी मार्क्स बता दीजिए इतना बोलकर प्रिंसिपल मैडम क्लास की बाहर चली जाती है ओ ओ ओ मैंने सोचा तक घर जा के अराम से पेपर चेक करूँगी ये प्रिंसिपल मैजन बीना काम बढ़ा कर चली गई सुना बच्चों अब तुम लोग चुपचा बैट जो मैं पेपर चेक करती हूँ मैडम जल्दी जल्दी से सभी के पेपर्स चेक करने लगती है ये गलत है ये भी गलत है ये सही है ये भी सही है मैंने तो जल्दी जल्दी पेपर कर लिया पता नहीं सही होगा या गलत मैंने तो सारा सही किया मुझे तो अच्छे नंबर मिलने चाहिए आदा तो मुझे आता था और आदा मैंने की सोल में से देख के लिखा है पता नहीं सही जागा या गलत फेल तो मैं आउँगी, सब को नकल करवा दिया और खुद नहीं की हाँ नहीं तो इधर मैटम जल्दी जल्दी से सारे पेपर्स चेक कर लेती है बच्चो मैंने आप सभी की पेपर्स चेक कर दिये है इस बार की टॉपर है पायल उसे भी इस में से बीस मार्क्स मिले है ये मशा आगया मेरे तो शादा शाई निकला तो उन्हें पक्का नकल किये तबी तेरे बीश में से बीशा है समझी सबी बच्चे पायल के लिए क्लापिंग करेंगे सबसे कम मार्क्स अगंडा माई के है सॉला नमबर और बाकी सभी बच्चों के अठारा मार्क्स है ये मैं तो मैं पास होना बिटाओ बिटो मैं पास होना हाँ अगंडा तुम पास हो लेगे नमबर सिक्स्टीन है होजे मैं पास हो गई, मैं पास हो गई, हाँ हाँ मैं पास हो गई चेन तपाक दूम दूम, मैं पास हो गई हाँ गंदा पागल हो गई है, कम माकसाने पर भी कोई डांस करता है क्या हाँ, क्योंकि मैंने तुम लोगों की तरह नकल थोड़ीना किये मैंने खुछ से महनत करके इतने नंबर लाएं समझे देखा दोस्तो मैंने नकल नहीं की और मेरी तरह आप भी कभी नकल मत करना इन सबने नकल किये मैंने तो जान बोच कर नकल करने के लिए बोला ताकि सबकी मानदारी देख सकू लेकिन आपकी हगंदा ने बिलकूल भी नकल नहीं की पूरा पेपर खुछ से किया हगंदा माईने दोस्तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो बाई बाई